Hello everyone, welcome to Indian Youtuber Sarika channel. कैसे हैं आप लोग? मैं सारिका। आज मैं आपके साथ रिव्यू करने वाली हूँ Everteen के प्रोडक्ट का। तो मैं यहाँ पे आपके साथ शेयर करने वाली हूँ Everteen के सैनिटरी पैड की रिव्यू। तो यहाँ पे मेरे पास दो सैनिटरी पैड है जो दोनों है Everteen का। यहाँ पे आप देख सकते हो, ये जो फर्स्ट में दिखाने वाली हूँ, तो ये जो मैं आपको दिखा रही हूँ ये है कॉटनी ड्राई। इसका टॉप लेयर जो है वो कॉटनी ड्राई है। एंड यहाँ पे ये जो पिंक कलर वाला है ये है इसका टॉप लेयर बिल्कुल सॉफ्ट होता है और इसका ड्राई है। तो मैं यहाँ पे दो आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। इसमें टोटल ट्वेंटी पैड्स हैं और इसकी जो प्राइस है हंड्रेड रुपीज़ है। मैं आपके साथ इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूंगी, आप वहां से चेकआउट कर सकते हैं। इसके ये स्किन फ्रेंडली है और एंटी रैशेज है, आपको कोई रैशेज नहीं होगी। जैसे कि वुमेन्स को बहुत सारी प्रॉब्लम हो जाती है जब हमें पीरियड्स आते हैं तो। और ये एंटी टैनिंग है क्योंकि टैनिंग की प्रॉब्लम भी होती है, तो ये एंटी टैनिंग है। और ये एडवांस इसमें लीक प्रोटेक्शन है और इसमें टेन लेयर है जो आपको प्रोटेक्ट करेगा। कॉटनी ड्राई टॉप लेयर है एंड इसकी जो साइज है वो एक्स्ट्रा लॉन्ग है। तो इसके बारे में और मैं थोड़ी सी इंफॉर्मेशन दे देती हूँ दोनों पैड्स के बारे में कि इसमें क्या क्या इसके बेनिफिट्स है अगर हम इसको यूज करते हैं। चलिए देखते हैं।
तो फ्रेंड्स, ये है Everteen का न्यूली लॉन्च पैड। इसके दो वेरिएंट आते हैं, एक पिंक कलर का और एक ग्रीन कलर का है। जो पिंक वाला है ये है कॉटनी सॉफ्ट, इसका जो टॉप लेयर है कॉटनी सॉफ्ट है और ये जो ब्लू वाला है ये कॉटनी ड्राई है, ये आपको ड्राई फील कराएगा। और इसकी जो प्राइस है हंड्रेड रुपीज़ है। मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आपको कुछ ना कुछ डिस्काउंट मिल जाएगा। इसमें टोटल ट्वेंटी पैड्स है, एक्सल साइज़ है और ये स्किन फ्रेंडली है, एंटी रैशेज है, एंटी टैनिंग है। इसको यूज़ करने से आपको किसी भी तरह के रैशेज फील नहीं होंगे और आपको टैनिंग की भी प्रॉब्लम नहीं होगी, क्योंकि जो पैड होते हैं उसको यूज़ करने के बाद महिलाओं को टैनिंग की प्रॉब्लम हो जाती है। इसका जो साइज़ है टू एटी एम एम है और इसमें आपको एडवांस प्रोटेक्शन मिल जाता है और साथ ही साथ ये पैड स्किन फ्रेंडली भी है। इसमें एक पैकेट के अंदर आपको ट्वेंटी पैड्स मिल जाएंगे और इसको यूज़ करने से इरिटेशन बिल्कुल भी नहीं होती है। तो आप इसके कोई भी वेरिएंट यूज़ कर सकते हैं। ये टोटली हाइजेनिक पैड होते हैं और बिल्कुल सेफ़ होते हैं। और Everteen के बहुत सारे प्रोडक्ट आते हैं, मैंने बहुत सारे प्रोडक्ट के रिव्यू भी किए हैं, जैसे मेंस्ट्रुअल कप या फिर पैंटी लाइनर आता है, इंटीमेट वॉश आता है। तो ये बहुत सारी चीज़ें आती हैं, तो आप इसको परचेज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मेंशन भी है इसके ऊपर। और इस पैड में आपको एक्स्ट्रा लॉन्ग साइज़ मिल जाता है विद वाइट विंग्स, तो इसमें आपको लीकेज की कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। और यहाँ पे मैं आ जाती हूँ पिंक वाले पैड पे, तो इसकी भी पैकेजिंग बिल्कुल सेम है, लेकिन ये है कॉटनी सॉफ्ट, जिसका टॉप लेयर जो होगा बिल्कुल सॉफ्ट रहेगा और आपको बिल्कुल भी इरिटेशन फील नहीं होगी। और ये भी extra long pads with white wings में आ रहा है और इसकी इसमें भी जो पैड है वो ट्वेंटी पैड्स हैं इसमें टोटल एंड सेम इसका वेरिएंट है, आप जो मर्जी वो ले सकते हैं। एंड इसको मैं अभी ओपन करके भी आपको दिखाती हूँ कि अंदर पैड किस तरीके से दिया हुआ है।
तो कॉटनी सॉफ्ट पैड भी स्किन फ्रेंडली है, एंटी रैशेज़ है, एंटी टैनिंग है, तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। यहाँ पे देखिए मैंने एक पैड यहाँ पे निकाल के मैं आप लोगों से दिखा रही हूँ और बिल्कुल सॉफ्ट है, एकदम कॉटन लेयर है। कई बार ऐसा होता है, कई पैड्स के होते हैं ना कि बिल्कुल इरिटेशन फील होती है, प्लास्टिक जैसा दिखता है या फिर टच करने पर भी प्लास्टिक जैसा रहता है, लेकिन ये बिल्कुल सॉफ्ट है।
तो फ्रेंड्स ये थी मेरी इस प्रोडक्ट की रिव्यू। I hope आपको ये रिव्यू पसंद आई होगी। अगर आप परचेज करना चाहते हैं, इंटरेस्टेड हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहां से आप चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए मिलती हूँ आप लोग के साथ नेक्स्ट वीडियो में। बट चैनल पे पहली बार आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। Bye bye.